मोर्टर सैकल्स की दुनिया में हायाबूसा वो नाम है जो एक अलग ही पहचान रखता है खासकर भारत में धू मूवी के एक सीन में हायाबूसा को दिखाये जाने के कारण यहां के लोगों में इसकी पॉपिलालिटी और भी बढ़ गई इंडियन सबकॉंटिनेंट के साथ ही पूरी दुनिया के मोर्टर एंथूजियास्ट हायाबूसा को सबसे बैतर बाइक मानते है या मानते थे 2015 तक क्योंकि 2015 में कावा साकी ने अपने पॉपिलर निंजा ब्रैंड के अंडर एक नई बाइक लाउंच की निंजा H2R ये बाइक इतनी पावफुल और शांदार है कि इसे वर्ल्ड's best और फैस्टेस्ट बाइक मानने से कोई भी इंकार नहीं कर सकता पर हायाबूसा की अपनी fan following है और अब 2021 में Suzuki ने updated third generation हायाबूसा को launch कर दिया है तो इन दोनों सूपर बाइक में से कौन सी बाइक वर्ल्ड's best कहलाई जाहिए जवाब सिंपल है compare करके देख लेते हैं नॉर्मल राइड में जो comfortable होने के साथ daily challenges face करने में convenient हो और race track पर सबसे तेज हो वही होगी वर्ल्ड's best सूपर बाइक convenience की बात आई है तो बात कर लेते हैं इनके price की Suzuki Hayabusa की price है 16,00,00 रूपए यानि कि जिस price पर आप एक अच्छी SUV खरीद सकते हैं उतने में आपको मिलेगी है सूपर बाइक after all ये एक सूपर बाइक है पर इस मामले में Ninja H2R कुछ जादा ही उपर है इसकी price है 76,00,00 रूपए यानि कि जितने में आप एक 2BHK flat, एक SUV और एक normal bike खरीद सकते हैं उतना खर्च करना होगा आपको बस एक Ninja H2R के लिए convenience की बात पर हमने इन bikes की price देखी तो mileage को कैसे छोड़ दें 16,00 की Hayabusa में आपको 11 km per litre का mileage मिलेगा 80-90,000 की normal bikes भी 40-45 km per litre का mileage देती है आपको लग रहा हो कि mileage is inversely proportional to price और इसलिए Ninja H2R की mileage और भी कम होगी लेकिन ऐसा नहीं है H2R की mileage Hayabusa से जादा है Ninja H2R पूरे 15 km per litre का mileage देती है मजाग छोड़ करणा बाते हैं specifications पर Hayabusa में 1340cc का engine है जो 187 BHP की maximum power और 150 Nm का torque produce करता है इसके engine को smooth और refined performance के लिए design किया गया है High speed पर भी ये बाइक गजब की stability रखती है और smooth ride experience देती है Ninja H2R में 998cc का engine है ये engine 322 BHP की maximum power और 165 Nm का torque produce करता है और यही reason है कि लगबग 400 km per hour की top speed के साथ Ninja H2R कई sports cars को भी पीछे छोड़ देती है इस bike को बनाते हुँ बस एक जीज़ पर focus किया गया है और वो है performance Looks और comfort के मामले में आप सब की अलग-लग preferences हो सकती है पर performance की बात आते ही Ninja H2R के सामने किसी भी bike का टिकना impossible है अगर आप जानना चाहते हैं कि Ninja H2R इतनी तेज और powerful कैसे है तो वो आप इस वीडियो को देख कर समझ सकते है इसका लिंक आपको description में भी मिल जाएगा अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी तो please like करें इस तरह की और भी इंटरस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें